बंता जी, ये काशीनाथ तो अंदर ही बैठा हुआ है।
हाँ संता जी, जब वो बाहर आएगा तभी तो कुछ कर पाएंगे हम। उसे बाहर निकालने के लिए कोई उपाय सोचना पड़ेगा।
ठीक है, तो मैं उपाय सोचता हूँ।
वो काम मेरा है। इस शराबी को बहला के फिर से शराब पिलाने का कोई तो रास्ता होगा।
दैत्यों की सेना का खंडोबा जी की सेना से घनघोर युद्ध हुआ। युद्ध में भगवान शिव की स्वयं सहभागिता होने के कारण दानवों के जीतने की कोई संभावना नहीं थी और हुआ भी यही, देवताओं ने समस्त दानवों को मार डाला और अंत में खंडोबा जी ने मल्ल और मणि का संहार किया, पृथ्वी पर मानवता की रक्षा की। sai baba, बरसों से इस कहानी को मैं जानता हूं, लेकिन इसका सार आज तक मुझे समझ में नहीं आया। खंडोबा जी की कहानी से हमें क्या प्रेरणा मिलती है?
बुआ जी, जिस तरह खंडोबा जी ने हमारी रक्षा के लिए दैत्यों का नाश किया, उसी तरह हमें भी स्वयं की, हमारे समाज की रक्षा के लिए अपने अंदर के दैत्य का नाश करना चाहिए। हर इंसान में अच्छाई भी है और बुराई भी। अच्छी चीजें हमें हमारे आसपास के लोगों को खुशी देती हैं और बुराइयां हमें अपनों से, अपनी खुशियों से दूर करती हैं। इसीलिए हमें इनका नाश करना चाहिए।
साई, मैं अपने अंदर के बुराइयों का नाश करने के लिए जी जान लगा दूंगा। खंडोबा जी ने हमारे रक्षा के लिए दानवों का संहार किया है। मैं उनके लिए बहुत सुंदर माला बनाऊंगा।
जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम।
समता जी, मैंने सोच लिया है उसे कैसे बाहर निकालना है।
अच्छा, बताओ कैसे निकालेंगे पंता जी?
पंता जी, आप दिखने में जितने छोटे हो ना, आपका दिमाग उतना ही मोटा है। अब मेरा मतलब वो नहीं, मतलब बड़ा दिमाग है। अच्छा सोचा आपने।
जय श्री राम।
ये गन तो कोई बात नहीं काशीनाथ, यूं समझ लो कि खून नहीं, मदिरा पीने की इच्छा थी जो बह गई।
जय श्री राम।
संता जी, जब तक ये फकीर जाग रहा है ये हमें कामयाब नहीं होने देगा। हमें इसके सोने का इंतजार करना चाहिए।
हाँ संता जी।
काशीनाथ, इसे पी लो।
कड़वा है।
स्वाद कड़वा है पर तुम्हारी सेहत के लिए अच्छा है।
पंता जी, ये फकीर सोएगा कब? अरे पंता जी संभाल के।
आप यहाँ संता जी?
हाँ, तू जो यहाँ है, अब एक आवाज नहीं। चल बाहर आ मेरे साथ।
बहुत बहुत घबराहट हो रही है साई। ऐसा लग रहा है कुछ गलत होने वाला है। इन्हें बचा लीजिए।
मेरा यकीन कीजिए, मैं लगाऊं पैसों के इंतजाम, बहुत जल्दी पैसे लौटा दूंगा। भगवान के लिए मेरे साथ हाथापाई नहीं कीजिएगा।
काशी, निश्चिंत रहो, तुझसे हम मारपीट करने नहीं आए हैं, बस तुम्हें याद दिलाने आए हैं, क्योंकि तू तो उस फकीर के खंडर में जाके बैठ गया है। अगर यहाँ पे रहेगा तो काम धंधा कैसे करेगा, और जब काम धंधा नहीं करेगा तो कर्जा कैसे चुकाएगा? ध्यान रहे, इसके बाद तुझे कोई मोहलत नहीं मिलेगी।
पंता जी, एक आखिरी बार और मोहलत दे दीजिए।
बात को समझा करो काशी, हम दोनों सरकार के मुलाजिम हैं, मजबूर हैं, पर यकीन मानो मुझे तुमसे पूरी हमदर्दी है। तुम्हारी इस मजबूरी को मैं समझता हूं, पर सरकार नहीं। वो तो हर वक्त हमारे सिर पर सवार रहते हैं। आज सुबह से हमें धूप में काम पर लगा रखा था। सोचा था कि घर जाकर दिन भर की थकान उतारने के लिए ये मदिरा को पिएंगे,
पर उन्होंने हमें तुम्हारे पास भेज दिया, कहा कि तुम्हें याद दिला दूं।
तुझे भी पीनी है क्या? अरे ना ना, तू तो छोड़ना चाहता है ना, इसीलिए यहाँ पर आया है, है ना? तो जाने दे, तेरी किस्मत ही खराब है। अब जब तेरे भाग्य में मदिरा नहीं है तो नहीं सही, पर सच बताऊं, खास अपने लिए बनवाई है मैंने। गले से उतरते ही दिन दुनिया सबसे मुक्ति, कोई झंझट नहीं, सारी चिंता मिटा देती है, है ना संता जी?
सच कह रहे हो पंता जी?
चाहिए तो बोलो।
हाँ दो।
हाँ हाँ, खास।
डालिए पंता जी।
संता जी मुझे भी, मुझे भी। खास बनवाई है। अच्छा अच्छा, तुम्हें उस फकीर की चिंता हो रही है? अरे वो फकीर तो कब का सो चुका है, अब सुबह ही उठेगा, तब तक तुम्हारा नशा भी उतर जाएगा, किसी को कुछ पता नहीं चलेगा। P low.
Om Sai Ram, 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 Om Sai Ram.
Kashi झिझको मत। अरे भाई ये लत छूटते छूटते छूटती है, धीरे धीरे छूट जाएगी। P low.
P low Kashinath, P low. एक दिन पीने में क्या फर्क पड़ेगा? और एक बात कहूं, तुम बेवजह ही उस फकीर की बातों में आ रहे हो। ये शराब तुम्हारी ऊर्जा है, ताकत है तुम्हारी। ये शराब है इसीलिए तुम हो। लो, पी लो।
ओम साई राम, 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 ओम साई राम।
पकड़ो, पी लो इसे।
सही वो
रुक क्यों गए? पियो।
साईं, मुझे माफ कर दीजिए।
माफी क्यों मांग रहे हो काशी? मैं ना तुमसे नाराज हूं और ना तुम्हें पीने से रोकने आया हूं। दिल से कह रहा हूं, पियो। अगर तुम्हें लगता है कि ये इस वक्त तुम्हारी जरूरत है तो है।
अब कौन सा नया नाटक खेल रहा है ये फकीर?
मैं कोई नाटक नहीं कर रहा हूं, तुम पी सकते हो। अगर सच में तुम्हें इसकी जरूरत है तो। बस इसके बदले में एक छोटा सा काम करना होगा तुम्हें।
जी बोलिए साईं।
हर घूंट पर तुम्हें राम नाम लेना होगा, जैसे माला पिरोते वक्त लिया था। हर घूंट पर राम नाम लोगे।
sai baba, माला बनाते समय राम का नाम तो ठीक था, लेकिन शराब पीते समय?
बुआ जी, माला बनाते समय भी काशीनाथ इंसान था और अब भी ये इंसान है जिसे राम ने बनाया है। काशीनाथ अगर माला पिरोते हुए राम का नाम ले सकता है तो शराब का सेवन करते हुए क्यों नहीं ले सकता?
कहीं फकीर को ये तो नहीं लग रहा कि उसके इस दाव से काशीनाथ नहीं पिएगा? यक्कड़ को फोकट की शराब मिल जाए तो वो तो किसी का भी नाम लेकर पी सकता है। अब देख मजा फकीर।
पियो काशीनाथ।
जय श्री राम। साईं मुझ पर इतना भरोसा करते हैं और ये मैं क्या कर रहा हूं? साईं ने मुझे खुद पीने के लिए कहा है, फिर किस बात की झिझक है? पियो।
अगर इनकी शराब की लत नहीं छूटी तो मैं और भोला इनसे दूर चले जाएंगे। मैं सौगंध खाती हूँ, मैं उन्हें कभी माफ नहीं करूंगी।
ये तेरी ही कारस्तानी है ना फकीर? तू ये मत समझ कि तू जीत गया। भले ही तू इस बार कामयाब हो गया हो, लेकिन तू कुछ भी कर ले, तू किसी भी हाल में काशीनाथ की शराब पीने की लत को छुड़वा नहीं पाएगा। चलो पंता जी।
होई है वही जो राम रची राखा।
बाबा, अब भी मेरी समझ के बाहर है, मदिरा के साथ राम नाम।
बुआ जी, राम नाम तो परब्रह्म का प्रतिरूप है। कोई भी चीज इसे अपवित्र नहीं कर सकती, लेकिन इसके जाप से अशुद्ध से अशुद्ध चीज भी पवित्र हो जाती है। राम नाम का जाप करने से विचारों में सकारात्मकता आती है। सही और गलत की पहचान कराता है राम नाम। ये अच्छाई का प्रतीक है और शराब बुराई का। अच्छाई की संगत में बुराई आ जाए तो एक समय आता है जब बुराई भी अच्छाई में बदल जाती है, जैसा काशीनाथ के साथ आज हुआ। शराब की लत में घिरा हुआ काशी राम का नाम लेते ही दूसरा घूंट नहीं पी पाया, क्योंकि उसका मन पवित्र हो गया।
बाबा, आपकी शरण में हर पल कुछ नया सीखने को मिलता है।
राम जी भला करें।
काम का ना कांच का, दुश्मन अनाज का। हाँ, वो बैरागी उस काशीनाथ के कान भर रहा था, तब तुम दोनों क्या उसे निहार रहे थे? बिना सींगों के गधों, किस बात के पैसे देता हूं मैं तुम्हें?
माफ कर दीजिए सरकार, मैंने तो अपना कार्य ठीक तरीके से पूरा कर दिया था और कामयाब भी हो गया था, लेकिन
सरकार, आप उस फकीर को जानते हैं, पता नहीं कब काला जादू करके लोगों को भ्रमित कर देता है। हम वहां पर ही होते हैं, लेकिन कुछ कुछ नहीं समझते सरकार, और हम जीती हुई बाजी बार बार हार जाते हैं।
सही कहा तुमने पंता, सही कहा। इस बार हम इस दांव में जरूर असफल हुए हैं, लेकिन मेरे तीर समाप्त नहीं हुए हैं। मैंने मैदान नहीं छोड़ा है। एक काम करो संता पंता, उस काशीनाथ पे हर पल अपनी दृष्टि बनाए रखो और जैसे ही अवसर मिले उसे शराब पिला देना। उसकी ये लत छूटनी नहीं चाहिए, क्योंकि अब ये मेरे प्रतिष्ठा का प्रश्न बन चुका है। हरिओम।
सरकार।
क्या हो रहा है काशी? इसे औषधि देनी होगी।
साईं, कुछ कीजिए, काशीनाथ की हालत खराब हो रही है।
साईं, जल्दी कुछ कीजिए, ये दर्द, मुझे शराब चाहिए।
बाबा, आप इसे उदी क्यों नहीं दे रहे?
बरसों से शराब की आदत है शरीर को, अचानक पूर्ति बंद होगी तो इस तरह की तकलीफ होना स्वाभाविक है। काशीनाथ को अपनी इच्छा शक्ति से अपने मन को दृढ़ करके इस असहनीय दर्द पे विजय पानी है। उदी दूंगा तो इसे तत्काल राहत मिल जाएगी, लेकिन पहर दोपहर के बाद काशीनाथ को फिर से इस दर्द से, इस स्थिति से जूझना होगा। इसे जरूरत है अपने मन और तन पे विजय पाने की। उसका असर स्थायी होगा, इसलिए इसे ये दर्द झेलना होगा। अगर आप सब काशीनाथ के लिए कुछ करना ही चाहते हैं तो इसका ध्यान दूसरी तरफ बटाने की कोशिश कीजिए।
आपकी बात बिल्कुल सही है बाबा, लेकिन काशीनाथ का तन मन शराब की मांग कर रहा है। इसका दिमाग और कुछ भी सोचने की स्थिति में नहीं है। ये हमारे कुछ भी नहीं सुनेगा।
तो फिर हमें वो तरीका ढूंढना होगा जिससे काशीनाथ का ध्यान शराब से भटक कर कहीं और टिक सके।
आपकी बात बिल्कुल सही है बाबा, लेकिन काशीनाथ का तन मन शराब की मांग कर रहा है। इसका दिमाग और कुछ भी सोचने की स्थिति में नहीं है। ये हमारे कुछ भी नहीं सुनेगा।
तो फिर हमें वो तरीका ढूंढना होगा जिससे काशीनाथ का ध्यान शराब से भटक कर कहीं और टिक सके।
मन में साई के क्या है कौन जान पाए। ओम साई ओम साई ओम साई ओम साई ओम।
अरे कितने निर्दयी हो तुम लोग। काशीनाथ यहाँ तड़प रहा है, दर्द से बिलबिला रहा है, इसके चीखने की आवाज बाहर तक सुनाई दे रही है और तुम सब तमाशा देख रहे हो।
अरे रे, ऐसे में इसके प्राण निकल जाएंगे। काशी जो कह रहा है मानते क्यों नहीं तुम लोग?
हाँ।
इसे थोड़ी सी शराब पिला दो, ये ठीक हो जाएगा।
अरे आप लोग समझ क्यों नहीं रहे? भगवान ना करे अगर इसे कुछ हो गया तो इसके जिम्मेदार तुम सब हो गए। हाँ।
आज आप दोनों को तो बड़ी चिंता हो रही है, आश्चर्य है। आज तक तो आपने किसी शिरडी वासी की चिंता नहीं की, फिर ये नाटक क्यों? हो ना हो, इसके पीछे पिताजी की कोई ना कोई साजिश जरूर होगी।
नहीं नहीं नहीं,
मैं जानता हूं आपको और पिताजी को। साईं इसका इलाज कर रहे हैं और ये ठीक हो जाएगा, इसलिए आपको साईं के इलाज में हस्तक्षेप करने की कोई जरूरत नहीं है। जाइए यहां से।
छोटे सरकार, मैं तो काशीनाथ के भले के लिए बोल रहा हूं, और आप ही बताइए ना, किसी के साथ जबरदस्ती करना क्या सही है?
संता जी, सही और गलत क्या है ये हम नहीं जानते हैं। हम बस इतना जानते हैं कि काशीनाथ को आप दोनों की जरूरत नहीं है।
Kashinath को मेरी जरूरत है या नहीं, इसका फैसला आप काशीनाथ को ही करने दीजिए। काशीनाथ, लो, यही चाहिए था ना तुम्हें। लो पियो इसको, इसको पीने से तुम ठीक हो जाओगे। लो, और नहीं पिया तो हो सकता है कि मर भी जाओ।
अगर तुम मर गए तो तुम्हारे परिवार का क्या होगा? कितनी जिम्मेदारियां है तुम पर, कितने लोगों का कर्ज है। तुम क्या सोचते हो, तुम्हारे जाने के बाद लोग तुम्हारे परिवार को परेशान नहीं करेंगे? तो ये तुम्हारी भूल है।
खुला के बारे में सोचा है? अरे मरने से तो अच्छा है कि थोड़ी थोड़ी पीकर तुम जिंदा रहो, तुम्हारे परिवार पर दुखों का पहाड़ ना टूटे, इसलिए तुम जीवित रह के उन्हें दुखों से बचाओ। लो पियो।
ये क्या कर रहे हो काशीनाथ?
देखो तातिया, कोई जबरदस्ती नहीं कर रहा है। काशी की जो इच्छा होगी वो वही करेगा। क्यों काशी?
Ram नाम तो परब्रह्म का प्रतिरूप है, कोई भी चीज इसे अपवित्र नहीं कर सकती। लेकिन इसके जाप से अशुद्ध से अशुद्ध चीज भी पवित्र हो जाती है।
जय श्री राम।
श्री राम राम जय राम राम श्री राम राम जय राम राम श्री राम राम जय राम राम
जय श्री राम।
राम राम जय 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 राम राम
जय श्री राम।
राम राम जय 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 राम राम
जय श्री राम।
श्री राम राम जय राम राम श्री राम राम जय राम राम श्री राम
जय श्री राम।
श्री राम राम जय राम राम
जय श्री राम।
राम राम जय राम राम जय राम राम जय राम राम जय राम
जय श्री राम।
जय राम राम जय राम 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 जय राम राम जय राम राम जय राम राम।
तेरी इतनी हिम्मत!
बस संता जी, अब आप दोनों जाइए यहां से।
बोला, क्या हुआ, उदास क्यों है? सुबह भी जल्दी उठा था, नाश्ता भी नहीं किया। क्या हुआ? किसने कहा क्या कुछ तुझसे?
अरे बाबा की बहुत याद आ रही है। क्या हम उनसे मिलने नहीं जा सकते?
अभी नहीं बेटा, मुझे भी इनसे मिलने का बहुत मन करता है, पर साई ने क्या कहा, हमें यहाँ रहना है। तू सबूरी रख, सब ठीक हो जाएगा। तू साई पर भरोसा करता है ना, तो फिर क्यों रो रहा है? देखना, साई की कृपा से तेरे बाबा बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगे।
तेरा माथा तो गर्म है, तबीयत ठीक है ना तेरी?
रेनू,
वहीनी अब यहाँ?
कैसी हो?
मैं ठीक हूँ।
अरे रे, कैसी शक्ल हो गई बेचारे बच्चे की। इसका तो बचपन ही छिन गया। भगवान किसी बच्चे के साथ ऐसा ना करे। पर रेनू, तू उसे झूठी आस देकर कुछ दिन तो बहला फुसला सकती है, लेकिन हमेशा तो नहीं ना। अगर इसे आज ही सच बता दो तो इसके लिए ही बेहतर होगा।
मैं समझी नहीं वहीनी।
देख रेनू, पूरा गांव जानता है कि काशी भाऊ कैसे हैं। उनके शराब की लत तो छूटने से रही, और तूने भी तो भीष्म प्रतिज्ञा ले ली है कि जब तक भाऊ की लत छूटेगी नहीं तू अपने पति के साथ रहेगी नहीं। तो बेचारे भोला से ये कहना कि इसके बाबा जल्दी घर आएंगे, इसे झूठा दिलासा देना नहीं तो और क्या है? क्यों इसे झूठी उम्मीद बंधा रही है? बेटा, अब तू अपने बाबा के बगैर जीने की आदत डाल ले, पर परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। हम हैं ना तेरा ख्याल रखने के लिए। पहले भी तो हम ही ख्याल रखते थे और आगे भी हम ही रखेंगे। ये देख, तेरे लिए क्या लेकर आई हूँ, बेसन के लड्डू। परसों शिवा का जन्मदिन था तो बने थे, थोड़े बचे थे तो ले आई। ले खा ले।
मुझे नहीं खाने ये।
वहीनी आप इतने कड़वे बोल क्यों बोल रही हैं? बच्चा है वो, उसे उम्मीद है कि उसके बाबा ठीक होकर वापस आएंगे। उससे ये उम्मीद क्यों छीनने आई हैं आप?
उम्मीद नहीं, ये जो तुम झूठी आस दे रही हो वो छीन रही हूँ। आज आस लगाकर बैठेगा और कल बाबा के ना आने पर जो सदमा लगेगा वो बर्दाश्त नहीं कर पाया तो हो सकता है उसकी तबीयत और खराब हो जाए।
साई, आप अचानक हमें द्वारका माई क्यों लेकर जा रहे हैं?
सोचा क्यों ना यहां हम कोई खेल खेलें। अगर हम मिलकर मिट्टी का किला बनाएं तो कैसा रहेगा?
साई, पता है थोड़ी देर पहले काशी ने क्या किया?
मुझे काशीनाथ पर गर्व है और साथ ही इस बात की खुशी है कि बीती रात मैंने आपसे जो कहा था वो आपको याद रहा।
बाबा, सब आपकी कृपा है।
साई, एक बार काशीनाथ को देखने अंदर नहीं आएंगे आप?
नहीं तात्या, बच्चों के साथ समय बिताना भी जरूरी है।
साई, हमें आपका सुझाव पसंद आया। हमने सोचा है आज हम छत्रपति शिवाजी महाराज का किला बनाएंगे।
बच्चों, किला बनाना शुरू करो।
साई बाहर क्या कर रहे हैं? अंदर आ जाते तो मैं उदी मांग लेता उनसे।
साई, ये बार बार गिर क्यों रहा है?
हाँ।
बनाने की कोशिश करती रहो, कोशिश करने से ही कामयाबी मिलती है।
मैं भी कोशिश करता रहूंगा साई, हार नहीं मानूंगा। रुक जाओ।
ऐसे दीवार खड़ी नहीं होगी। बड़े पत्थर को छोटे पत्थर पर रखोगे तो दीवार गिर जाएगी। दीवार को स्थिर रखने के लिए मिट्टी का लेप लगाना जरूरी है।
काशी, हमारी मदद करोगे?
जरूर साई।
ये देखो, बड़े पत्थर से नींव बना रहा हूं मैं। देखो, मिट्टी का लेप लगाने से दीवार स्थिर होगी।
रेनू, रेनू, मैंने सुना भोला को बुखार चढ़ गया है।
हाँ,
अरे बाप रे,
जब से इसके बाबा गए हैं ये उन्हीं की याद में तड़प रहा है। ठीक से खा भी नहीं रहा, सो भी नहीं रहा, बस इन्हें ही याद किए जा रहा है। पहले से ही शरीर थोड़ा गर्म था, ऊपर से वहीनी भी आकर इसे उल्टा सीधा बोल के चली गई। तब से ये बहुत डर गया है बाईजा काकी।
तुम्हें अपने और अपने बेटे के हितों की रक्षा के लिए खड़ा होना सीखना होगा। ऐसे कोई भी आकर कुछ भी बोल जाए, ये भी तो ठीक नहीं ना।
किस किस का मुंह बंद करूंगी बाईजा काकी, ऐब इनमें, लेकिन जब ये ठीक होकर वापस आ जाएंगे तब सब खुद ब खुद चुप हो जाएंगे। लेकिन मुझे बस यही डर है तब तक भोला की तबीयत पर इसका बुरा असर ना पड़ जाए।
साई,
काशी, मैंने कहा था ना, ध्यान बटाना बहुत जरूरी है, और यह तभी मुमकिन है जब इंसान को उसका पसंदीदा काम मिल जाए। वो उस काम में इतना लीन हो जाता है कि उसे अपना दुख दर्द याद ही नहीं रहता।
आया हूँ साई मोरे बीच मझधार, तुम ही लगा दो साई अब मोहे पार। थाम ले हाथ में साई मोरी पतवार, मोरे साई मोरे दाता तुम ही हो मोरे तारणहार। परम ज्ञान का भर दे अंजन, अलख निरंजन साई अज्ञान तिमिर से घिरा भयंकर, ज्योति शुभंकर साई राम।
यूं भी पी लो। तुम अपने दर्द पे विजय पाना सीख रहे हो।
ओम साई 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 ओम साई
काशीनाथ, तुम सच में बहुत प्रतिभाशाली हो।
मेरे।